आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग हरियाना के अंदर जितने भी कॉलेज़ेस हैं उनके कटफ के बारे में बात करेंगे कि कितने रैंक तक जो है कॉलेज़ेस क्लोज होते हैं और कहां तक आपको ब्रांचेस वगरा यहाँ पे मिल सकती है इससे पहले मैं आपको बता होगे अगर तो एक वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जायागा कॉलेज मित्रा और कॉलेज प्रेडिक्टर के नाम से यहाँ पर आप कांसलिंग को सेलेक्ट करोगे जो कि मैं यहाँ पर अगर अगर मैं हस्ट को सेलेक्ट करता हूं मैं अपनी काटेगरी मानली जीए बीसी सेलेक्ट करता हूं उसके बाद अपनी रांक पो एंटर करता हूं मैं लो मेरी रांक 131909 है तो अगर बटन पर मैं जैसे ही टाप करता हूं मुझे दिख जाता है मुझे 34 कॉलेजेस टोटल यहाँ पर मिल जाएंगे टोटल सारे के सारे गौर्डमेंट कॉलेजेस हैं आपे म सकती है यह चीज़े आप बड़ी आसानी से इस वेबसाइट पर यहाँ पर देख सकते हो चीज़े डेली हुए और सिर्फ एचस्टीस नहीं सिर्फ एचस्टीस नहीं दोस्त मेरे यहाँ पर जो साथ यूपीट्यू एपीट्यू जैक चंडिगर्ड आईपी यू ओजे घावाद के अंदर यहां पर कुछ काटेगरी जो है यहां पे लिखे हुए उन काटेगरी को पहले माप को बता दू रो-एचसी काटेगरी जो है इसका फुल पॉर्म ड्रेस्ट आफ अफ हर्याना काटेगरी यानि कि जो भी बच्चे हर्याना से बाहर के हैं उनके लिए य स्टूडेंट है वो इस काटेगरी में लाइख करेंगे एड़े जो हर्याना के अंदर होने चाहिए उनकी डोमिसाइल हर्याना की यहाँ पर होनी चाहिए तो आप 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 सी काटेगरी आईटी ब्रांच के लिए यहाँ पर कट देख सकते हो जैसे मैं बात कर वह अगर BCB category के लिए computer engineering की जो cut up गई तो 56,305 तक गई थी online के अंदर वही SC category वालों को 1,33,763 रांग तक याण 1,33,000 रांग तक यहां पर SC category को YMCA के अंदर computer engineering की ब्रांच यहां पर मिली है वहीं अगर मैं नीचे थोड़ा सा बात करता हूँ तो ROHC category को mechanical engineering हिंदी medium वाली 2,96,000 तक मिली थी वहीं SC category को civil engineering 1,88,000 तक मिली थी यह जो नीचे जो है अपना table उसके अंदर हमने बताया है कि college कितने rank तक close हुई है और उपर जो table है उसके अंदर जो top की ब्रांच से computer science IT उसके बारे में यहां पर बात की गई है तो पूरे slide में इन चीज़ों को आप ज्यान रखेंगे तो आपको बड़ी easily cut up अगिर हो जाएगी और बाकि आप अपनी rank के basis पे predict करना चाहते हो तो वो तो आप website पे जाके चीज़ों को देखी सकते हो इसके अलावे second number college आजाता है decrust मुर्थल जो की सोनीपत के अंदर located है यहां पर अगर मैं बात करूं BCB category को तो यहां पर 90,000 तक computer science की branch मिली है SC category को वही 1,73,000 rank तक मिली है अगर वही बात करूं कि college close कहां पे हुआ तो EWS category के लिए college biomedical engineering मिली थी last 5,19,000 rank पे 5,20,000 rank पे वही SC category बालों को biomedical engineering 5,64,000 rank यहां पे मिली है decrust मुर्थल भी बहुत ज़्यादा अच्छा college यहां पे माना जाते है सोनीपत के अंदर है दिल्ली से पास है तो इस college को भी बहुत ज़्यादा यहां पे आप प्रेफर कर सकते हो इसके अलावा आता है कुर्चेत्र university के अंदर आप यहां पे BCA categories अगर हो तो 1,80,000 तक आपको यहां पे computer science की branch मिल जाएगी वही BCB category को 1,14,000 तक SC category को 2,6,000 तक मिल जाती है यह मैं online के बात कर रहा हूँ इसके अलावे physical counseling भी होती है physical counseling के अंदर cut-off और जादा यहां पे कम चली जाती है तो आपको बहुत आसानी से चीज़े यहां पे मिल रही होगी इसके अलावे बात करूँ कि कुर्चेत्र university आपका close किस rank पे हुई है तो SC category के लिए electronics and communication engineering की branch मिले 3,54,000 rank पे BCA category वालों के लिए ECE की branch 4,87,000 rank पे यहां पे मिली है तो इन चीज़ों को आप यहां रखेंगे इसके अलावा बात करता हूँ GJUST हिसार की GJUST हिसार के अंदर अगर आप EWS category से हो basically हडियाना के अंदर हो तो आपको IT की branch 1,38,000 rank तक मिल जाती है और यह मिलती है आपको online के rounds में round 1, round 2, 2 round होते हैं online HSTS counseling होती है हडियाना के अंदर admission लेने के लिए उससे आपको मिलती है इसके अलावे इसके physical counseling पे होती है college जाके आप वहाँ पे website पर register करते हो college के official website पे फिर जाते हो और वहाँ पे जाके आपकी counseling होती है यहाँ पे मिल जा रही होती है वहीं अगर मैं बात करता हूँ कि close कितने rank पे हुआ था तो printing technology SC category को 5,96,000 rank तक मिली थी हरियाना के जो general student है उनके लिए packaging technology 7,22,000 rank तक मिली थी तो यह चीज रहते है जीजे हुई सार के अंदर इसके अलावे बात करो MDU रहत तक MDU रहत तक बहुत जदा popular यहाँ पे university निकल के आ जाता है BCA category के लिए computer science के branch यहाँ पे 23,000 पे close हुई थी BCB category के लिए same computer science के branch 2,15,000 पे और वहीं बात करों कि अपना MDU कितने rank पे close हो गया था politics वगेरा थोड़ा सा है यहाँ पे इसलिए जीजे विसार को हम थोड़ा सा इसे उपर रखते हैं आपकी SC category के लिए electrical engineering के branch 4,84,000 पे close हो जाती है electrical engineering के branch BCA category के लिए यहाँ पे 7,83,000 पे close हो जाती है तो यह चीज़े रहती है MBU रहत तक की इसके बाद आ जाता है CDLSIT सिरसा इसके भी cut-off screen पे दिखे जाएंगे आपको बड़ी easily इनको आप देख सकते हो और यह जो PDF है यह PPT की आपको PDF के form में description में आपको link बिल जाएगा उसको आप देख सकते हो और वहाँ पे detail में चीज़ों को समझ सकते हो और बागे website विजिट करके आप और detail में अपनी rank के basis पे चीज़ों को आप देख सकते हो इसके अलावा SIT निलोकेडी आपका आजाते है जो कि करणाल के अंदर located है च्वादरी रनबीर सिंग है जो कि आपका जजजर के अंदर located है यहाँ पे बात करूँ computer science आपको BCB category से हो तो 3,43,000 तक computer science online के अंदर ही मिल जाती है 4,45,77,000 रैंग तक यहाँ पे CSE branches मिल जाते है CRS society जजर वगिरा के अंदर CDLSAT सिर्सा वगिरा के अंदर बस होता है कि फिजिकल counselling में आपको time पे जाना होता है आपको वहाँ पे चीज़े मिल जाती है ठीक है branches खाली रहती है in fact 12th के marks के basis पे भी in colleges के अंदर admission हो जाता है बस आपको थोड़ा साथ धीरेज रखना होगा धेरे रखना होगा चीज़े हो जाएंगे इसके अलाबा राव बिरंदर सिंग आपका RBS society जो कि रवारी के अंदर located है रवारी के अंदर है EWS category वालों को EC की branch 7,000,000 rank तक भी मिल जाती है 8,000,000 rank तक भी SC category को ये branches मिल जाती है तो अगर आप cut-off को देखो थोड़ा सा अच्छे सी चीज़ों को समझो तो यही समझ आता है कि ये जो colleges है जितने भी 4 SIDs है इंके अंदर admission लेना बहुत ही आसान है बरी easily admission हो जाता है बस आप J-Mains दे दो बस कोई भी कितने भी box कितने भी आपकी rank आ जाए आपका यहाँ पर admission हो जाएगा अच्छी अच्छी branches के अंदर इसके बाद आता है गुरुग्राम उनिवर्सिटी गुरुग्राम उनिवर्सिटी ने लास्ट येर से ही जो है HSTS counselling से आडमिसन लेना स्टार्ट किया है यहाँ पर BC काटेगरी के मैं बात करूं तो computer science के ब्रांच जो कि IOT के लिए मैं बात करूं वह आपका BC category के लिए 22,000 तक यहाँ पर close हो जाती है वही चीज SC category के लिए 559,000 तक रहती है आप detail में देख सकते हो description map को लिए मिल जाएगा PDF का उसको open करके सारी चीज़ों का आप देख सकते हो PDF को save कर लोगे तो बाद में future के लिए आपको काम आ जाएगा उसके बाद रहता है आईजी उमीर को यह भी last year सही accept कर रहा है तो उसको भी आप देख लें और last में रहता है सिरफ women's के लिए भागत फोल सिंग महिला विस्विद्याल है यहाँ पर लड़कियों के लिए बहुत easily जो है आप का आडेमिसन मिल जाता है अगर आप बस government college चाते हो तो आपके लिए भगत फोल सिंग महिला विस्विद्याल है सोनी पत आपके लिए कॉपसन हो सकता है लोकेशन बहुत कमाल का है college ठीक था कि यहाँ पर देखने को बल जाता है बाकि college predictor को आप यहाँ पर visit करे और अपनी rank के basis पे colleges को predict करे है क्योंकि variety of counseling हमने डाल रहा है सिरफ HSTSE नहीं आप देख सकते जो साथ CWPT, MPDT, IPU, Jack Chandigar, OJW और Jack Delhi के colleges भी आपको यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं आपकी rank के उपर तो इसको visit करें जल्दी से जल्दी and thank you very much watching this video और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को share करें उन्हें बताएं कि HSTS के अंदर कितने कितने rank तक colleges close होते हैं कितने कितने rank तक colleges यहाँ पर मिलते हैं उस हिसाथ साथ से आपको कौन सा college target करना चाहिए and thank you very much for watching this झाल